हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल Champion Zaid पर। मैं हूं आपका दोस्त मोहम्मद जैद। और दोस्तों आज हम लोग शुरू करने जा रहे हैं हिंदी पाठ्य पुस्तक को, ठीक है। तो बारहवीं कक्षा का पूरा का पूरा हिंदी मैं आप लोगों को पढ़ाने वाला हूँ। तो शुरू करते हैं पहले पार्ट से। एक्चुअली ये कविता है, तो पहली कविता से शुरू करते हैं जिसका नाम है नवनिर्माण, ठीक है। इनके कवि हैं त्रिलोचन जी। तो कवि के बारे में थोड़ा सा हम लोग पढ़ेंगे क्योंकि आप जानते हो कि कवि का नाम जो होता है वो बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, ठीक है। परीक्षा के, परीक्षा में लिखने के लिए आता है, है ना। प्रमुख कृतियाँ आपको ध्यान रखनी है, कोई भी दो से तीन, ठीक है, क्योंकि ये भी लिखने के लिए आएंगी। बाकी विधा परिचय के बारे में भी आपको वन सेंटेंस में पूछ सकता है, एक वाक्य में, और पाठ परिचय तो नॉर्मल है, ठीक है। तो शुरू करते हैं पहले कवि के परिचय से। कवि का परिचय। त्रिलोचन जी का जन्म 20 अगस्त 1917 को उत्तर प्रदेश के सुल्तानपुर जिले के कटघरा चिरानी पट्टी में हुआ। आपका वास्तविक नाम वासुदेव सिंह है। तो त्रिलोचन जी का जन्म जो था वो 20 अगस्त 1917 को उत्तर प्रदेश के सुल्तानपुर में हुआ था और इनका असली नाम जो है वो वासुदेव सिंह है, ठीक है। तो आपको ये चीज़ ध्यान में रखनी है, असली नाम वासुदेव सिंह है, ठीक है, because असली नाम पूछने के लिए आपको क्वेश्चन में आ सकता है एक नंबर का, ठीक है। तो आपको ये ध्यान में रखना है, त्रिलोचन जी का असली नाम क्या है, वासुदेव सिंह। आप हिंदी के अतिरिक्त अरबी और फारसी भाषाओं के निष्णात ज्ञाता माने जाते हैं, ठीक है। मतलब बेसिकली इनको अरबी और फारसी के बारे में भी काफ़ी कुछ पता है। पत्रकारिता के क्षेत्र में भी आप सक्रिय रहे, मतलब बेसिकली ये इन्होंने पत्रकारिता भी की, ठीक है, जर्नलिस्ट वाला काम भी इन्होंने किया और उसमें भी काफ़ी सफल रहे। अपने काव्य क्षेत्र में प्रयोग धर्मिता का समर्थन किया और नवसृजन करने वालों के प्रेरणा स्रोत बने रहे, ठीक है। मतलब बेसिकली जो एक्सपेरिमेंट्स करते हैं, ठीक है, मतलब बेसिकली जो नई नई चीज़ें ट्राई करते हैं उनका ये हमें उनका इन्होंने हमेशा समर्थन किया और जो नए नई चीज़ें करते हैं उनको उनके लिए हमेशा एक प्रेरणा का स्रोत बने रहे। आपका साहित्य भारत के ग्राम समाज के उस वर्ग को संबोधित करता है जो वर्षों के वर्षों से दबा कुचला हुआ है, ठीक है। मतलब बेसिकली ये उन चीज़ों पर फोकस करते हैं जहाँ पर लोगों का ध्यान जल्दी जाता नहीं है, है ना। जो चीज़ें एकदम दबी हुई रहती हैं, एकदम मतलब जिन पर किसी का ध्यान नहीं जाता है, उन चीज़ों पर फोकस करते हैं अक्सर। आपकी साहित्यिक भाषा लोक भाषा से अनुप्राणित है, ठीक है। मतलब बेसिकली जो अपने साहित्य में जिस भाषा का ये प्रयोग करते हैं वो भाषा लोगों की भाषा से प्रेरित है। मतलब लोग जो अपने नॉर्मल लाइफ में जो भी लैंग्वेज यूज़ करते हैं उसी लैंग्वेज का प्रयोग ये अपनी साहित्य में करते हैं, जो कि एक अच्छी चीज़ है। इससे लोग उस चीज़ में कनेक्ट कर पाते हैं। सहज सरल तथा मुहावरों से परिपूर्ण भाषा आपके साहित्यिक को लोकमानस तक पहुंचाकर जीवंतता भी प्रदान करती है। आपका निधन 2007 में हुआ। मतलब बेसिकली ये अपनी कविताओं वगैरह में काफ़ी सिंपल लैंग्वेज यूज़ करते हैं जिससे लोगों को समझ में आए। जब लोगों तक ये पहुँचे तो उनको काफ़ी आसानी से ये चीज़ें समझ में आए और इनकी मृत्यु 2007 में हुई, ठीक है। इनकी कुछ प्रमुख कृतियाँ देख लेते हैं। इनमें दो से तीन आपको याद रखना है क्योंकि वो परीक्षा में लिखने के लिए आपको आएंगी। और इनकी प्रमुख कृतियाँ धरती, दिगंत, गुलाब और बुलबुल, उस जनपद का कवि हूँ। सबका अपना आकाश, जो कि एक कविता संग्रह, इसमें बहुत सारी कविताएं हैं। देश काल एक कहानी संग्रह, इसमें काफ़ी सारी कहानियाँ हैं। दैनंदिनी एक डायरी है आदि, ठीक है, एक्सेट्रा। विधा परिचय मतलब बेसिकली हर एक कविता ना अपने एक टाइप की होती है। जैसे इसका टाइप है चतुष्पदी। चतुष्पदी क्या होता है? चतुष्पदी चार चरणों वाला छंद है, मतलब बेसिकली एक छंद होता है जिसमें चार लाइंस होती हैं, ठीक है, चार चरण होते हैं। यह चौपाई की तरह होता है, इसमें चार चरण होते हैं। जैसे चौपाई होता है चार है ना, वैसे इसमें भी चार चरण होते हैं। इसमें प्रथम और द्वितीय और चतुर्थ चरण में तुकबंदी होती है, मतलब बेसिकली पहला, दूसरा और चौथा मैच करता है, तीसरा वाला उससे मैच नहीं करता है। राइम पहला, दूसरा और चौथा करता है। मुझको मुझको मुझको, देखो तीनों मैच कर रहा है ना, लेकिन तीसरा वाला मैच नहीं कर रहा है। तो पहला, दूसरा और चौथा इसमें मैच करता है, ठीक है, तीसरा उनसे मैच नहीं करता। तो तुकबंदी मतलब राइम जो होता है वो पहले, दूसरे और चौथे में होता है। भाव और विचार की दृष्टि से प्रत्येक चतुष्पदी अपने आप से आप में पूर्ण होती है, ठीक है, मतलब बेसिकली जैसा विचार वगैरह आप लोग करते हो उसके हिसाब से ये चतुष्पदी में लिखा जाता है और उससे वो पूर्ण होती है, कंप्लीट होती है, ठीक है। पाठ परिचय मतलब बेसिकली जो चतुष्पदी दी है उसमें कवि क्या कहना चाहते हैं उसके बारे में थोड़ा सा। प्रस्तुत चतुष्पदियों में कवि का आशावाद दृष्टिगोचर होता है, मतलब बेसिकली इससे पता चलता है कि कवि की आशा क्या है। दृष्टिगोचर मतलब पता चलता है, जान पड़ता है। वर्तमान समय में सामान्य मनुष्य के लिए संघर्ष करना अनिवार्य हो गया, मतलब आज के टाइम पे किसी कोई भी इंसान उसको स्ट्रगल करना ही पड़ेगा, कंपलसरी है। कवि मनुष्य को संघर्ष करने और अंधेरा दूर करने की प्रेरणा देते हैं, मतलब बेसिकली वो मोटिवेशन देते हैं कि तुम संघर्ष करते रहो और अंधेरे को दूर करते रहो, ठीक है। जीवन में व्याप्त अन्याय, अत्याचार, विषमता और निर्बलता पर विजय पाने के लिए कवि बल और साहस एकत्रित करने का आवाहन करते हैं। न्याय के लिए बल का प्रयोग करना समाज के उत्थान के लिए श्रेष्ठ कर होता है, ठीक है। इस सत्य से भी कवि अवगत कराते हैं। कवि का मानना है कि समाज में समानता, ठीक है, स्वतंत्रता तथा मानवता को स्थापित करना हमारे जीवन का उद्देश्य होना चाहिए। इन पंक्तियों से कवि हमें क्या कहना चाहते हैं? कवि हमें ये कहना चाहते हैं कि बेसिकली हमें अपनी निर्बलता, हमारी कमजोरियों, अत्याचारों, विषमता, इन सभी पर हमें क्या करना है, विजय पाना है, इन पे हमें सक्सेस हासिल करनी है, इनको अपनी शक्तियां बनानी है, ठीक है। न्याय के लिए हमें बल का प्रयोग करना है, ठीक है, समाज के लिए हमें बल का प्रयोग करना है। कभी भी बल का प्रयोग निर्बल को सताने के लिए नहीं करना है, दुर्बल को सताने के लिए कभी भी बल का प्रयोग नहीं करना है, यह भी कवि हमें अवगत कराते हैं, बताते हैं, ठीक है। कवि का मानना है कि समाज में समानता होनी चाहिए, स्वतंत्रता होनी चाहिए तथा मानवता भी होनी चाहिए और इन चीज़ों को स्थापित करना ही हमारे जीवन का परम उद्देश्य होना चाहिए। मतलब बेसिकली इनके हिसाब से वही उद्देश्य होना चाहिए हमारे जीवन का कि भाई हम ये सब अपने समाज में लेकर आएँ, जो कि सही भी है। चलिए अब कविता को हम लोग शुरू करते हैं। तो ये त्रिलोचन जी हैं, तो कविता शुरू करते हैं। कविता में पहली चार पंक्तियां पढ़ते हैं, पहली चतुष्पदी पढ़ते हैं। तुमने विश्वास दिया है मुझको, मन का उच्छ्वास दिया है मुझको, मैं इस भूमि पर संभालूंगा, तुमने आकाश दिया है मुझको, ठीक है।
मतलब बेसिकली कवि यहाँ पे क्या कहते हैं कि तुमने मुझे विश्वास दिया है, तुमने मन का उच्छ्वास दिया है। उच्छ्वास मतलब बेसिकली एक प्रेरणा टाइप हो गया, ठीक है। मन में मुझे क्या दिया, एक मोटिवेशन दिया है, और तुमने मुझे क्या दिया, विश्वास दिया, बिलीव दिया है, ठीक है। और जो भी, जो कुछ भी तुमने दिया है, ठीक है, मतलब कवि कहते हैं कि तुमने जो विश्वास और प्रेरणा दी है, उच्छ्वास मतलब प्रेरणा, ठीक है, प्रेरणा दी है, वह मेरे लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है और इन्हें मैं अपने पास संभालूंगा, ठीक है, अपने पास संभाल के रखूंगा और मैं इसे भूमि पर संभालूंगा। तुमने आकाश दिया है मुझको। अब ये आखिरी लाइन क्या है, तुमने आकाश दिया है मुझको, इसका मतलब यह है कि मैं आकाश में उड़ूंगा नहीं, ठीक है, मेरे पांव हमेशा कहाँ रहेंगे, जमीन पर रहेंगे। मतलब बेसिकली मैं हमेशा जमीन से जुड़ा, जुड़ा हुआ रहूंगा, कभी भी अपने आप के ऊपर उतना ज़्यादा घमंड नहीं करूंगा, ठीक है। तो थोड़ा दिवाली है जिसकी वजह से थोड़ा यहाँ पे शोर है, I am sorry for that, ठीक है। तो बेसिकली कवि यहाँ पे यही कहते हैं कि तुमने मुझे जो भी विश्वास दिया है, जो भी विश्वास दिया है, एक व्यक्ति को जो जब दूसरा व्यक्ति मोटिवेशन देता है, ठीक है, प्रेरणा देता है, विश्वास देता है, तो उस व्यक्ति का फर्ज बनता है कि उसे वो संभाल के रखे, व्यर्थ ना करे, ठीक है। और यदि उसे कोई सफलता मिलती है, मतलब कभी भी वो कभी कामयाब होता है, तो वो आसमान में ना उड़े। क्यों? क्योंकि इस भूमि का जो आसमान है, उस कितना भी हम उड़ ले, उस आसमान को हम लोग पार नहीं कर सकते, है ना। बेसिकली हमें कैसा करना है, हमें हमेशा ज़मीन से जुड़े रहना है, हमें हमेशा भूमि पर रहना है, कभी भी आसमान में नहीं उड़ना है। आसमान में ना उड़ने का सेंस ये नहीं है कि मतलब आपको ठीक है जाना नहीं आसमान में, उसका सेंस ये है कि मतलब बेसिकली आपको हम्बल रहना है, हमेशा पोलाइट रहना है, ठीक है। आपको हमेशा आ, दिल से कैसा मतलब एकदम अच्छा रहना है, कभी आपको बुरा बिहेव नहीं करना है, ठीक है। नेक्स्ट है, सूत्र या तोड़ नहीं सकता, तोड़कर जोड़ नहीं सकता, ठीक है। सूत्र या तोड़ नहीं सकता, तोड़कर जोड़ नहीं सकता, व्योम में जाए कहीं भी उड़ जाए, भूमि को छोड़ नहीं सकता। बहुत ही तगड़ी लाइन है गाइस। इसमें क्या कहते हैं, कवि कहते हैं मनुष्य के बारे में कि भाई वो चाहे कितना ही बड़ा क्यों ना हो जाए, ठीक है, आकाश में कितना ही ज्यादा क्यों ना उड़ ले, पर अंत में उसे आना तो धरती पर ही है। अर्थात आप जीवन में कितने भी ज्यादा कामयाब हो जाओ, कितनी भी चाहे ऊंचाइयां हासिल कर लो, लेकिन जहां से आपकी शुरुआत हुई थी, जहां पे आप थे अपने अपनों के बीच, वहां पर तो आपको वापस आना ही पड़ेगा, ठीक है। ठीक है, तो अंत में क्या करना होगा, हमें अपनों के पास आना ही पड़ता है, धरती पर आना ही पड़ता है। कभी कहते हैं कि ये बात बिल्कुल मतलब बेसिकली ये तो फिक्स है, ठीक है, ये एक चीज क्या है, फिक्स है। तो ये जो सूत्र है, ये जो मतलब बेसिकली एक चीज है, इस चीज को तोड़ा नहीं जा सकता, ठीक है, तोड़कर जोड़ा नहीं जा सकता। मतलब आप कुछ भी कर लो, आप इसको मतलब झूठा भी साबित नहीं कर सकते, ठीक है, तोड़ दो, मरोड़ दो, कुछ भी कर दो, बट आप इस चीज को झूठ नहीं ठहरा सकते कि आपको अंत में अपनों के बीच आना ही पड़ेगा, ठीक है। तो बेसिकली इस लाइन का ये मतलब था कि मतलब आप कितने भी कामयाब हो जाओ, कितने भी ज़्यादा आसमान में उड़ लो, लेकिन आपको अंत में क्या करना होगा, अपनों के बीच ही आना पड़ेगा। मतलब मनुष्य को अपनी वास्तविकता को कभी भी भूलना नहीं चाहिए, मनुष्य अपनी वास्तविकता को छोड़ ही नहीं सकता, ठीक है। आपकी जो भी वास्तविकता है, जैसे यदि आप आ, आ, कुछ भी हो, जैसे आप अभी एक पर्टिकुलर स्टेट से बिलोंग करते हो, उस स्टेट की कुछ कल्चर्स हैं, कुछ रीति रिवाज हैं, कुछ चीज़ें हैं, ठीक है, तो उनको आप कभी नहीं भूल सकते। आप कितनी भी कोशिश कर लो, कितना भी आप मतलब बड़े आदमी बन जाओ, कुछ भी बन जाओ, आप फॉरेन चले जाओ, अमेरिका चले जाओ, कहीं भी चले जाओ, लेकिन आप पर्टिकुलर जिस गाँव से थे, जिस स्टेट से थे, उसकी जो वास्तविकता है उसको नहीं छोड़ पाओगे आप, है ना। तो कवि वही दर्शाते हैं इन चार लाइनों से। आगे की चतुष्पदी पढ़ते हैं। सत्य है राह में अंधेरा है, रोक देने के लिए घेरा है, काम भी और तुम करोगे क्या, बढ़ चलो सामने अंधेरा है। कवि यहाँ पर हमें संघर्ष करने के लिए कहते हैं, ठीक है। कवि यह कहते हैं कि भले यह बात सही है कि तुम्हारे सामने क्या है, बहुत ही बड़ी कठिनाइयां हैं, तुम्हारे सामने अंधेरा है, ठीक है, तुम्हारे रास्ते में कई सारी कठिनाइयां आएंगी, लेकिन तब भी तुम्हें अपने रास्ते पर कभी भी रुकना नहीं है, अंधेरे में भी आगे बढ़ते जाना है, क्योंकि इसके अलावा आपके सामने और कोई चारा नहीं है। काम भी और तुम करोगे क्या, मतलब इसके अलावा तुम्हारे पास और कोई चारा नहीं है, तुम्हें अंधेरे में भी आगे बढ़ते रहना है, ठीक है। मतलब बेसिकली कवि यही कहना चाह रहे हैं कि संघर्ष करना हमें हमेशा जारी रखना चाहिए, संघर्ष से ही सफलता का मार्ग प्रशस्त होता है, ठीक है। संघर्ष करने से ही हमें सफलता मिलती है, ठीक है। तो पहली लाइन का मतलब सत्य राम अंधेरा, मतलब बेसिकली ये सच है कि भाई जो राह है वो मुश्किलों से भरी है, रोक देने के लिए घेरा है, मतलब बेसिकली ये चाहते हैं, ये मुश्किलें देकर चाहते हैं कि आप रुक जाओ उससे, लेकिन तुम और करोगे क्या, तुम्हारे पास कोई और रास्ता नहीं है करने के लिए, तुम्हें रुकना नहीं है, बढ़ चलो सामने अंधेरा, मतलब भले सामने अंधेरा लेकिन तुम बढ़ चलो। चलिए आगे की चार लाइनें पढ़ते हैं। आगे की चार लाइनें हैं, बल नहीं होता है सताने के लिए, बल है पीड़ित को बचाने के लिए, ठीक है। मतलब बेसिकली आपको जो शक्ति मिली है, पूरा पढ़ते हैं पहले, बल नहीं होता सताने के लिए, बल है पीड़ित को बचाने के लिए, बल मिला है तो बल बनो सबके, उठ पड़ो न्याय दिलाने के लिए। मतलब बेसिकली कवि इससे यही कहना चाहते हैं कि भाई बल अगर तुम्हें मिला है, तुम्हें अगर शक्ति मिली है, तो वह शक्ति दूसरे को सताने के लिए नहीं है, ठीक है, वह दूसरे को बचाने के लिए है। कोई यह पीड़ित है, ठीक है, कोई आपसे मदद मांगने आ रहा है जो आपसे कमज़ोर है, ठीक है, अब कमज़ोर इन the sense वो फिजिकली नहीं हो सकता है कि आप किसी ऐसे पोस्ट पर हो जहां से आप दूसरे की सहायता कर सकते हो, उसको पैसे से कैसे भी आप लोग उसकी सहायता कर सकते हो, ठीक है। तो बेसिकली अगर वो आपके पास आता है तो आप उसे सताओगे नहीं, बल नहीं होता सताने के लिए, बल है पीड़ित को बचाने के लिए। मतलब बेसिकली आपके सामने जो भी है तो आप उसे बचाओ, आप उसकी सहायता करो, ठीक है। फिजिकली भी आप इसे देख सकते हो, मतलब आप अगर बहुत ज़्यादा शक्तिशाली हो इसका मतलब ये नहीं है कि आप सबको सताओगे ना, आप जिसको सताया जा रहा है उसको बचाओगे। बल मिला है तो बल बनो सबके, अगर तुम्हें शक्ति मिली है तो सबकी शक्ति तुम बनो। लोग कहें कि he is my power, तुम ही मेरी शक्ति हो, ठीक है। उठ पड़ो न्याय दिलाने के लिए, जिसके साथ अन्याय हो रहा है उसको न्याय दिलाने के लिए उठ पड़ो, ठीक है। आगे की चतुष्पदी पढ़ते हैं, आइए। जिसको मंजिल का पता रहता है, पथ के संकट को वही सहता है, एक दिन सिद्धि के शिखर पर बैठ अपना इतिहास वही कहता है, ठीक है। मतलब बेसिकली कवि यहाँ से यह कहना चाह रहे हैं कि जिसको अपनी सफलता की मंजिल की जानकारी हो जाती है, ठीक है, वह व्यक्ति अपने मार्ग में आने वाली परेशानियों से नहीं डरता है, ठीक है, हंसते हंसते वो अपनी परेशानियों को ऐसे ही झेल लेता है और ऐसे व्यक्ति को ही एक दिन सफलता मिलती है और वो सफलता के शिखर पर पहुंचकर दूसरों को सफल होने के लिए प्रेरणा देते हैं। मतलब मतलब बेसिकली जिसको मंजिल का पता रहता है, मतलब मतलब बेसिकली जिसको पता रहता है कि मैं कामयाब होने वाला हूं, तो इससे नहीं डरता है कि रास्ते में क्या रुकावटें आएंगी। जैसे तुम्हें पता है कि इस जंगल के पार तुम्हारा घर है, ये जो बीच में जंगल है, चलो तुम मान लो यहाँ पे खड़े हो, ठीक है, तुम मान लो यहाँ पे खड़े हो, ठीक है, और बीच में यहाँ पे जंगल है, जंगल को मैं बनाता हूँ लाल से, ये जंगल है, ठीक है, और इसके सामने तुम्हारा घर है, चलो मैं घर बना देता हूँ पीले से, ठीक है, यहाँ पे तुम्हारा घर है। तो अगर तुम्हें कंफर्म है, तुम्हें पता है कि भाई इस जंगल को जैसे ही तुम पार करोगे तो सामने तुम्हारा घर है, तो तुम इससे नहीं डरोगे कि भाई जंगल में क्या मिलेगा, जंगल में सांप बिच्छू होंगे, ये होगा वो होगा, इससे नहीं डरोगे तुम। क्यों? क्योंकि तुम्हें पता है कि जंगल के पार तुम्हारे लिए तुम्हारी सफलता, तुम्हारी मंजिल इंतजार कर रही है, ठीक है। तो पथ के संकट को सह लोगे तुम, हंसते हंसते सह लोगे, ठीक है, और एक दिन अपने घर पर तुम पहुंच जाओगे, अब एक दिन तुम अपनी मंजिल को हासिल कर लोगे। तो एक दिन सिद्धि के शिखर पर बैठ, मतलब बेसिकली एक दिन सफलता पाकर वह इंसान दूसरों को प्रेरणा देता है, अपना इतिहास कहता है। जैसे आप लोग यूट्यूब पर आज देखते होगे कि जो इंसान सफल हुआ है वो इंटरव्यू देता फिरता है, मोटिवेशन देता फिरता है, ना, प्रेरणा देता फिरता है, यंगस्टर को मैसेज देता फिरता है कि भाई तुम भी सफल बनो। तो वही व्यक्ति है जिसको पता था एक दिन कि भाई वह सफल होगा, और जब वह सफल हो गया तो वो दूसरों को प्रेरणा दे रहा है, ठीक है। अच्छा, आगे बढ़ते हैं। प्रीति की राह पर चलो, ठीक है, नीति की राह पर चले, सॉरी, प्रीति की राह पर चले आओ, नीति की राह पर चले आओ, वह तुम्हारी ही नहीं गीति की राह पर, सबकी है, गीति की राह पर चले आओ, ठीक है। मतलब बेसिकली प्रीति मतलब क्या होता है, प्यार, ठीक है। तो कवि यहाँ पर क्या कहते हैं कि हमें प्यार प्यार मोहब्बत से रहना चाहिए, ठीक है। कवि हमें यहाँ से ये समझाना चाहते हैं कि हमें प्यार मोहब्बत से रहना चाहिए आपस में, ठीक है, और बेसिकली नीति की राह पर चले आओ, ठीक है। मतलब बेसिकली एक अच्छे व्यवहार, नीति मतलब क्या, अच्छा व्यवहार, ठीक है, अच्छा व्यवहार करना सीख लो, ठीक है, वह तुम्हारी ही नहीं सबकी है, गीति की राह पर चले आओ, ठीक है। मतलब बेसिकली कवि यही कहना चाहते हैं कि सबके साथ हमें प्यार मोहब्बत से रहना चाहिए, सबके साथ अच्छा व्यवहार करना चाहिए, ठीक है, यही सबके लिए अपनाने वाला सही मार्ग है, ठीक है, वही वह तुम्हारा ही नहीं सबकी है। मतलब बेसिकली वो जो रास्ता है वो तुम्हारा ही नहीं सबका है, सबको यही रास्ता अपनाना चाहिए, ठीक है, सबको हंसते गाते जीवन जीने के मार्ग पर चले आना चाहिए। गीति की राह पर, मतलब गीत मतलब क्या होता है, गाना, ठीक है, मतलब बेसिकली ऐसे रास्ते पर चले आना चाहिए जहां पे सिर्फ हैप्पीनेस हो, ठीक है, ऐसे रास्ते पर हमें निकल आना चाहिए, ठीक है, और यही रास्ता सबके लिए है, तुम्हारे लिए नहीं, सबके लिए यही रास्ता है, ठीक है। साथ निकलेंगे आज नर नारी, ठीक है, साथ निकलेंगे, साथ निकलेंगे आज नर नारी, लेंगे कांटों का ताज नर नारी, दोनों संगी हैं और सहचर हैं, अब रचेंगे समाज नर नारी। ठीक है, मतलब बेसिकली कवि यहाँ पे स्त्री पुरुष स्त्री पुरुष समानता के बारे में बता रहे हैं कि भाई आ, मेल और फीमेल के बीच में कोई डिफरेंस नहीं करना चाहिए, दोनों को एक साथ मिलकर किसी भी समस्या आए, कोई भी समस्या आए, दोनों को साथ में मिलकर उससे लड़ना चाहिए। ठीक है, लेंगे कांटों का ताज मतलब बेसिकली जो भी आप सामने दिक्कत आए, जो भी समस्या आए, ठीक है, उसको सुलझाने में दोनों को साथ में काम करना चाहिए। ठीक है, दोनों संगी हैं और सहचर हैं। ठीक है, मतलब बेसिकली दोनों एक साथ काम करते हैं, कंधे से कंधा मिलाकर। ठीक है, तो वही लोग मिलकर क्या करेंगे, अब रचेंगे समाज नर नारी, मतलब नए समाज का निर, निर्माण करेंगे ऐसे मिलकर। ठीक है, समानता के साथ। तो बेसिकली यहाँ पे कवि ने हमें समानता का भी उद्देश्य दे दिया, मतलब बेसिकली प्रेरणा दे दी। ठीक है, कि मेल फीमेल में समानता भी होनी चाहिए। आ गई लास्ट वाली चतुष्पदी देखते हैं। वर्तमान बोला अतीत अच्छा था, प्राण के पथ का मीत अच्छा था, गीत मेरा भविष्य जाए गाएगा, यूँ अतीत का भी गीत अच्छा था। ठीक है, मतलब बेसिकली कवि यहाँ पे वर्तमान और अतीत के बारे में चर्चा कर रहे हैं। ठीक है, इनके बारे में वो कहते हुए यह कह रहे हैं कि वर्तमान के अनुसार बीता हुआ समय अच्छा था, उस समय जीवन पथ में सब साथ निभाने वाले अच्छे मित्र थे। ठीक है, वर्तमान कहता है कि भविष्य में लोग हमारा गुणगान गाया करेंगे। ठीक है, वैसे तो अतीत भी गुणगान गाने लायक है। मतलब बेसिकली कवि इससे यह कहना चाहते हैं, जैसे देखो आप अभी अगर मान लो आप ट्वेल्थ में हो, ठीक है, तो आप कहते हो कि हाँ यार क्या स्कूल लाइफ थी, मेरी स्कूल लाइफ तो बहुत अच्छी थी। तो वर्तमान बोला, मतलब आप बोले अपने ट्वेल्थ में कि आपका टेंथ अच्छा था। ठीक है, प्राण के पथ का मीत अच्छा था, मतलब इससे यही कह, कवि यही कहना चाहते हैं कि मतलब प्राण के पथ का मतलब जीवन का मीत, मीत मतलब मित्र, तो मतलब अपने जीवन में मिले हुए जो मित्र थे वो भी अच्छे थे। ठीक है, तो आप बोलते हो ना कि भाई टेंथ जैसा दोस्त तो कोई भी नहीं मिला यार, जो मेरा दोस्त टेंथ तक था उसके जैसा तो कोई मुझे मिला ही नहीं। तो प्राण के पथ का मीत अच्छा था, मतलब बेसिकली प्राण का पथ मतलब जीवन, जीवन का जो मित्र मिला था वो भी अच्छा था। गीत मेरा भविष्य गाएगा, मतलब मैं मतलब मुझे अभी सफलता मिलना तो बाकी है, वैसे तो मेरा जो अतीत था वो भी अच्छा था, अतीत का गीत भी अच्छा था, मतलब बेसिकली मेरा जो अतीत बीता है, मेरा जो पास्ट है वो भी अच्छा है, मैंने उसमें भी काफ़ी ज़्यादा सफलताएं हासिल की हैं, लेकिन अभी मेरा असली गीत तो मेरा भविष्य गाएगा, मतलब मुझे मतलब बेसिकली अभी और सफलता मिलना तो अभी बाकी है। ठीक है, चुनी हुई कविताओं संग्रहों से, कविताएं संग्रहों से। ठीक, तो बेसिकली यहाँ पे यही चीज़ें थी। शब्दार्थ देख लो, व्योम मतलब होता है आकाश, सिद्धि मतलब सफलता, सहचर मतलब साथ साथ चलना, मित मतलब मित्र दोस्त, जो कि मैंने आपको बोला। ठीक है, तो इसी के साथ हमारी नवनिर्माण कविता समाप्त हुई। थोड़ा ज़्यादा समय लग गया दोस्तों, माफ़ करना। ठीक है, अगले लेक्चर में मिलेंगे तो हम कवर करेंगे सेकंड चैप्टर जिसका नाम है निराला भाई। ठीक है, और ऐसे ही देखते देखते हो जाएगा गाइस चैप्टर। ठीक है, बहुत जल्दी हो जाएगा, टेंशन मत लो। चलिए मिलते हैं अगले लेक्चर में। Thank you so much.